हेलो दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि भारत में सबसे इंपॉर्टेंट एग्जीक्यूटिव पोस्ट कौन सा है? तो अंबेडकर साहब के अनुसार भारत में सबसे पावरफुल एग्जीक्यूटिव पोस्ट जो है वो CAG का है। तो आज दोस्तों हम समझेंगे controller and auditor general of India के बारे में, यानी कि भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के बारे में। हाल ही में गवर्नमेंट ने जीसी मुर्मू साहब को फोर्टीन CAG के रूप में अपॉइंटमेंट करा है, तो इसलिए हम इसको समझेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसका जिक्र जो है आर्टिकल 148 से लेकर आर्टिकल 151 के बीच में किया गया है। तो देखिए दोस्तों, जो CAG होते हैं ना, इनका काम क्या होता है? इनका काम होता है कि केंद्र सरकार या राज्य सरकार या फिर सरकारी कंपनी जो है, जो भी खर्च करती है उसको देखना कि वो खर्च सही जगह सही तरीके से हुआ है या नहीं हुआ है। चलिए और हम समझते हैं। यह भारतीय लेखा परीक्षण और लेखा विभाग के मुखिया होते हैं, यानी कि head of Indian audit and account department. साथ ही साथ ये लोक वित्त का संचालक भी करते हैं, संचालन भी करते हैं, पब्लिक फाइनेंस को देखते हैं। पब्लिक फाइनेंस में क्या आ जाएगा? जो भी सरकार के पास आय आती है, प्राप्तियां होती हैं, और जो भी सरकार व्यय करती है, खर्च करती है, मतलब जितना टाइप का भी रिसिप्ट है और जितना टाइप का भी एक्सपेंडिचर है, सब का सब जो है वो CAG देखते हैं। इसके अलावा देश की संपूर्ण वित्तीय व्यवस्था का नियंत्रक CAG करते हैं, मतलब CAG controls the entire financial system of the country, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट का हो, स्टेट गवर्नमेंट का हो, गवर्नमेंट पीएसयूज का हो, सब का सब। आर्टिकल 148 में जो है CAG के बारे में दिया गया, CAG को डिफाइन किया गया है, प्लस ये भी बताया गया है कि प्रेसिडेंट साहब इनकी नियुक्ति करेंगे। और जानते ही हैं कि भारत में राष्ट्रपति जो भी काम करता है वो किसके सलाह पे करता है? Council of minister headed by prime minister. इनका जो टर्म होता है सिक्स इयर्स और up to the age of sixty five, जो पहले हो जाए। मान लीजिए कि किसी की नियुक्ति इकसठ साल में हुई है तो फिर उसमें ये वाला फंडा लागू होगा सिक्सटी फाइव ईयर वाला, वो बस चार साल ही रहेंगे। लेकिन अगर कोई साठ साल से पहले अपॉइंट हुआ है तो फिर वो छः साल का अपना टर्म पूरा कर पाएंगे। उसके बाद ड्यूटीज एंड पावर की बात करें तो आर्टिकल 149 में कॉन्स्टिट्यूशन ने ये चीज़ जो है पार्लियामेंट को सौंप दिया था, और फिर पार्लियामेंट में 1971 में एक कानून मतलब बनाया था, अधिनियम बनाया था, जिसमें CAG का पावर्स, ड्यूटीज और पावर डिफाइन किया गया। देखिए, भारत सरकार की जो है ना तीन मेन निधि होती है, तीन मेन फंड होता है। कौन कौन सा? कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया, संचित निधि। भारत सरकार को जो भी जिस टाइप का भी जो आ, पेमेंट मिलता है वो सब कहाँ जाके इकट्ठा होता है? कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में। और उसके अलावा जो है कंटीजेंसी फंड हो गया, ये 500 करोड़ रुपए का होता है, ये प्रेसिडेंट के कंट्रोल में होता है। आकस्मिकता निधि, ये कोई डिजास्टर के समय इस्तेमाल होता है। और बाकी जो आपका हो गया, जो हम लोग जो है बैंक में, एलआईसी में जो पैसा जमा करते हैं वो सब इकट्ठा होता है पब्लिक अकाउंट में, लोक लेखा। तो ये तीन टाइप का जो फंड है, ये तीनों टाइप का फंड का ऑडिट कौन करता है? CAG करते हैं। Consolidated fund of central government, state government and union territory with legislative assembly. और यहाँ पे आपका हो गया कंटीजेंसी फंड और पब्लिक अकाउंट। कंसोलिडेटेड फंड का जिक्र कहाँ पे है? Article 266 clause number one, public account का आर्टिकल 266 क्लॉज नंबर 2 और कंटीजेंसी फंड का 267, आर्टिकल 267 में है। इसके साथ ही साथ केंद्र सरकार, राज्य सरकार का जितना भी रिसिप्ट और एक्सपेंडिचर है उसको CAG ऑडिट करते हैं। सरकारी कंपनीज, पीएसयूज सबको जो है उसका रिसिप्ट और एक्सपेंडिचर जो है वो CAG उसको ऑडिट करते हैं। यही नहीं, इसके साथ ही केंद्र सरकार, राज्य सरकार या किसी विभाग द्वारा सभी ट्रेडिंग, विनिर्माण, लाभ और हानि लेखाओं, तुलना पत्रों और अन्य अनुषंगी लेखाओं की लेख परीक्षा की जाती है। मतलब ए टू जेड जो भी काम होता है central government, state government, government companies या पीएसयू का, उसका जो है ऑडिट कौन करता है? CAG करता है। उसके बाद सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट का जितना भी डेप्ट होता है, डिपॉजिट होता है, एडवांसेज होता है, सस्पेंस अकाउंट होता है, यानी कि ऋण, निक्षेप निधि, जमा, अग्रिम, बचत खाता, धन प्रेषण, ये सब का सब जो है उसका लेखा जोखा जो है वो CAG देखता है। और इसमें एक बदलाव है दोस्तों कि पहले जो है 1976 से पहले जो CAG है वो अकाउंट भी मेंटेन करती थी सेंट्रल गवर्नमेंट का, उसको ऑडिट भी करती थी, लेकिन 1976 में CAG से ये पावर ले लिया गया। अब CAG जो है वो स्टेट गवर्नमेंट का अकाउंट तो कंपाइल करती है, मेंटेन करती है और ऑडिट करती है, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट का नहीं करती है। जबकि ब्रिटेन और यूएस में यह है कि CAG जो है अभी भी पूरे देश का अकाउंट जो है कंपाइल भी करती है और ऑडिट भी करती है, लेकिन भारत में ऐसा अब नहीं है। 1976 के बाद से जो है CAG जो है वो केंद्र सरकार के लेखा का संकलन नहीं करती है, हम्म ऑडिट करती है। अब एक विवाद और उठा था कुछ सालों पहले कि क्या CAG जो है ये परफॉर्मेंस ऑडिट कर सकती है, मतलब सरकार को जैसे टू जी स्कैम से जो पैसा मिला था, कोल ब्लॉक से जो पैसा मिला था, तो जब विनोद राय ने इसको ऑब्जर्व किया तो उन्होंने ऐसा पाया कि जितना रुपया मिलना चाहिए था उतना नहीं मिला। तो फिर टू जी स्कैम चर्चा में आया। हालांकि 2017 दिसंबर में जाके जितने भी अभियुक्त थे टू जी स्कैम के सब बाइज्जत बरी हो गया, क्योंकि उनके खिलाफ मतलब वैसा कोई प्रूफ मिला नहीं।
लेकिन फिर भी जो है विनोद राय ने दिखाया कि मतलब CAG का क्या पावर है। और सुप्रीम कोर्ट में जब पीआईएल को चैलेंज किया गया कि CAG को जो है ये सब ड्यूटीज एंड पावर मिला है तो CAG क्या मतलब परफॉर्मेंस ऑडिट नहीं कर सकती, तो फिर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नहीं जी, CAG कोई मामूली पोस्ट नहीं है, इसको जिम्मेवारी दी गई है कि जो सरकार का मतलब जो पब्लिक का पैसा है वो सही जगह जो खर्च हो रहा है कि नहीं, उसको आपको ऑडिट करना है। इस वजह से CAG जो है ये परफॉर्मेंस ऑडिट भी कर सकती है। तो जैसे टी एन शेषन साहब ने दिखाया था कि इलेक्शन कमीशन, इलेक्शन कमिश्नर का क्या पावर होता है, वैसे विनोद राय, विनोद राय ने जो कि CAG थे उन्होंने दिखाया कि CAG का क्या पावर होता है। अब आगे चलते हैं। देखिए CAG जो है, साथ ही साथ CAG जो है वो प्रेसिडेंट को मतलब आर्टिकल 150 के अंदर जो है सलाह भी देती है। और अगर प्रेसिडेंट साहब चाहें तो CAG जो है वो लोकल बॉडी जो होता है पंचायत और म्युनिसिपैलिटी, उसका भी ऑडिट कर सकती है। तो CAG जो है तीन टाइप का ऑडिट रिपोर्ट प्रेजेंट करती है, एप्रोप्रिएशन अकाउंट का, फाइनेंस अकाउंट का और पब्लिक अंडरटेकिंग का। और ये मेंशन कहाँ पे है? आर्टिकल 151 में। सेंट्रल का जो भी एप्रोप्रिएशन अकाउंट, फाइनेंस अकाउंट और पब्लिक अंडरटेकिंग का होता है उसको प्रेसिडेंट को सबमिट करती है और फिर प्रेसिडेंट साहब इसको पार्लियामेंट में देते हैं। पार्लियामेंट में पब्लिक अकाउंट कमेटी होती है जो कि CAG की रिपोर्ट के हिसाब से फिर सरकार से सवाल जवाब करती है। एक क्वेश्चन भी बनता है कि who is known as friend and philosopher of PAC, किसको जो है पैक का दोस्त और सलाहकार माना जाता है, तो CAG, पब्लिक अकाउंट कमेटी, ये स्टैंडिंग कमेटी है। और जब हम स्टैंडिंग कमेटीज डिटेल में डिस्कस करेंगे तब आपको पैक के बारे में बताएँगे। तो CAG जो है तीन annual report, appropriation account, finance account और पब्लिक अंडरटेकिंग अकाउंट जो है आर्टिकल 151 के अंदर किसको सौंपती है? राष्ट्रपति को। और फिर प्रेसिडेंट जो है इसको फॉरवर्ड सबमिट करते हैं पार्लियामेंट में। पार्लियामेंट में पैक रहता है और वो CAG के रिपोर्ट को लेके जहां उसको जो चीज़ फील होता है वो सरकार से सवाल जवाब करता है। उसी तरह जो भी स्टेट का रहता है तो CAG उसको सबमिट करती है आपको गवर्नर को, और गवर्नर जो है उसको फिर विधानसभा में प्रस्तुत करता है। अब आलोचना क्या है कि CAG जो है ये पोस्टमार्टम का काम करती है, मतलब है तो कहने को कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, यानी कि नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, लेकिन काम हो रहा है बस महालेखा परीक्षक का, जबकि अमेरिका में, ब्रिटेन में ये कंट्रोलर का भी काम करती है।
तो ये मतलब थोड़ा इसको और पावर मिलना चाहिए, तब जाके जो है मतलब करप्शन बहुत हद तक चेक होता, क्योंकि सरकार खुद ही बजट बनाती है, खुद ही सब कुछ करती है, तो इसलिए वहाँ पे मतलब गड़बड़ी का बहुत ज़्यादा चांसेस रहता है। और CAG जो है सिर्फ और सिर्फ पार्लियामेंट को अकाउंटेबल रहती है और कोई भी मिनिस्टर CAG को पार्लियामेंट पार्लियामेंट में रिप्रेजेंट नहीं कर सकता। और CAG को हटाना भी बहुत मुश्किल है, इसको टेन्योर भी फिक्स किया गया है, प्लस इसको हटाना भी मुश्किल है। जैसे सुप्रीम कोर्ट के जज को हटाया जाता है वैसे इसको भी हटाया जाता है। तो मतलब इसको ऐसा इसलिए बनाया गया क्योंकि सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर हो और CAG में जो भी रहे वो डरे नहीं, निर्भीक होकर काम करें। तो दोस्तों उम्मीद है आपको ये टॉपिक पसंद आया होगा। धन्यवाद।